बिग बॉस 14 में नजर आ रहे अभिनेता एजाज खान पर लगा है रेप का आरोप दोस्तों आज हम आपको बिग बॉस में नजर आ रहे अभिनेता एजाज खान के बारे में उन पर कैसे लगा रेप का आरोप उस हैरान कर देने वाली बास से रूबरू करवाएंगे तो चलिए जानते हैं क्या है वे बात बिग बॉस में नजर आ रहे है अभिनेता एजास खान अपने दोर के एक फेमस एक्टर रह चुके हैं जिन्होंने अपने टाइम पर एक से बढ़कर एक सीरियल में काम किया है जिसमें टीवी सीरियल ये मोहमो के धागे कवे अंजली लकी कबुतर जैसे फेमस सीरियल शामिल है और इसके साथ-साथ उन्होंने बॉलिवुट की मशूर फिल्मों में भी काम किया है जिसमें तनुवेट्स मनू, तनुवेट्स मनू रिटर्न और सोरगुल जैसी फिल्में शामिल है अगर बात कर एजास खान की प्रसन लाइफ की तो एजास खान पर लगा था रेप का आरोब एजास खान की गर्लफेंड निधी कशिप ने उनके खिलाफ पुलिस में FIR दर्श करवाई थी निधी कशिप ने जबरन एजास खान पर रेप का आरोब लगाया था हाला कि एजास खान ने बाद में कहा था कि उनका निधी कशिप के साथ रिलेशन उनकी सबसे बड़ी गलती थी तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि एजास खान बिग बॉस के कंफर्म कंटेस्टेंड हो पाएंगे या नहीं आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में कमेट करके जरूर बताएं और साथी बिग बॉस 14 से जुड़ी सभी अपडेट को सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्काइब करना ना भूले